गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी आर्मी के छात्र हैं, Army Gd 2022 का जो पेपर देने वाले हैं उनकी बात करने वाला हूं। 2022 के एग्जाम के लिए मैं जो इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। आपके एग्जाम में यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा, यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा, ये बात याद रखना है आपको। जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। आप इन क्वेश्चनों को याद करके, मैं कह रहा हूं आप जो 40 प्लस करके आएंगे, 40 प्लस करके आएंगे एग्जाम में, और सारा का सारा क्वेश्चन यहीं से बनेंगे, कोई भी बाहर नहीं जाने वाला है। सिलेक्शन आपका 100% होगा, समझ रहे हो ना, सिलेक्शन आपका 100% होगा। जो मैं आपको बता रहा हूं इन क्वेश्चनों को अच्छे तरीके से पढ़ लो, बस आप टेस्ट दो, मैं आपको बता रहा हूं इसको ध्यान से देख लो वीडियो, आपको सब कुछ याद हो जाएगा, कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं आपसे बोल रहा हूं। देखो यहां बोला गया है, पहला क्वेश्चन है, 50 क्वेश्चन नहीं देखेंगे, यहां सिर्फ हम 30 क्वेश्चन देखेंगे, वो जीके जीएस से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे। 30 क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट होंगे ये, आप इन क्वेश्चनों को ध्यान से देख लेना। ये बोल रहा है कि भारत में सोना, सॉरी, भारत में सेना का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है, आपसे ये पूछा गया है। आपको ये पता है जो सर तीनों सेना होती है, थल सेना, वायु सेना, जल सेना, इन तीनों सेनाओं का जो सर्वोत्तम सेनापति होता है वो राष्ट्रपति होता है। अब ये कभी-कभी ऐसे पूछ लेता है ये कौन से आर्टिकल के थ्रू होता है, तो जो आर्टिकल की बात की जाए वो आर्टिकल 53 का खा होता है। 53 के खा में ये शक्ति प्रदान दी गई है राष्ट्रपति को कि वो तीनों, तीनों शक्ति का सेनापति होगा, ठीक है। जो वो कहेगा तभी आक्रमण करोगे, वरना नहीं करोगे। उसके ही कमान दे दी गई है। तीनों सेनाओं का कमान किसके हाथ में है, तो राष्ट्रपति के हाथ में है। कौन से आर्टिकल के थ्रू, तो आप सभी का आंसर आएगा आर्टिकल 53 के खा के थ्रू ये बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत बैंक कौन सा है, तो आपको सभी को पता होगा एसबीआई बैंक तो जानते होगे आप, एसबीआई बैंक जो है वो सबसे बड़ा बैंक है, ठीक है। कॉपीराइट आ जाएगा। अब यहां हम बता दें आपको एसबीआई, अब एसबीआई बैंक आप तो जानते होंगे, एसबीआई आपका खाता भी होगा बहुत सारे लोगों का। तो एसबीआई जो बैंक है उसकी स्थापना वर्ष पूछ लेता है, किस वर्ष उसकी स्थापना हुई थी, तो आपको सबको पता है 1 जुलाई 1955 में उसकी स्थापना हुई थी। और इसके जो इस समय जो अध्यक्ष है वो याद रखना, ठीक है, उसमें अध्यक्ष जो है वो अरुंधति, अरुंधति है, अरुंधति भट्टाचार्य है, याद रखना, अरुंधति भट्टाचार्य है, इस बात को याद रखना है, ठीक है, भट्टाचार्य कह सकते हैं इस प्रकार को, तो अरुंधति याद रखना, अरुंधति है वो इसमें एसबीआई के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अशोक चक्र का रंग कैसा होता है। आपने तिरंगा तो देखा होगा, तिरंगा जिसने भी देखा है सबको पता है, तिरंगा के अंदर अशोक चक्र जो चिन्ह होते हैं जिस प्रकार से ये चक्र होता है, ये हमेशा कैसा होता है आपको पता है, ये नीला कलर का होता है, आपने जब भी देखा होगा तो नीले कलर से होता है। तो अशोक रंग, जो अशोक चक्र है उसका जो रंग होता है वो नीला होता है, इसको आप यहां से तो क्लियर हो गए। अब ये रंग नीला हो गया, इस प्रकार का होगा, याद रखिएगा, इस प्रकार का नीला रंग होगा, ठीक है। जस्ट मोमेंट रुकेंगे, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को? हाँ, अभी यहां देखिए नई बात कही जाए, मैं आपको बता दूं, जस्ट मोमेंट रुकेंगे बस। अब यहां देखो क्या हुआ, इसमें तीलियों की संख्या कभी कभी पूछ लेता है, इसमें कितनी तीलियां हैं, तो आपको सभी को पता होना चाहिए अशोक चक्र में 24 तीलियां होती हैं। इस बात को आप हमेशा याद रखेंगे। कितनी तीलियां होती हैं? 24 तीलियां होती हैं, हमेशा इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। और नीले रंग का अशोक चक्र होता है, इस बात को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ओलंपिक के जो निशान में छल्ले होते हैं, याद रखना जो ओलंपिक के निशान होते हैं उस निशान में छल्ले कितने होते हैं, तो सभी को पता है 5 छल्ले होते हैं, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, कौन सा राज्य अशोक के साम्राज्य में नहीं था? तो कौन सा राज्य है जो अशोक के साम्राज्य में नहीं था? तो आप सभी कहेंगे वो मेवाड़ था जो अशोक के साम्राज्य में नहीं था। बाकी जो उज्जैन और पाटलिपुत्र देख रहे हैं, ठीक है, तक्षशिला भी देख रहे हैं, ये सब अशोक के साम्राज्य में स्थित थे, बाकी मेवाड़ नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारत में सर्वप्रथम रेल कहां से कहां तक चलाई गई थी, कब चलाई गई थी? तो आपको पता है मुंबई से थाने तक चलाई गई थी, ये 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में चलाई गई थी, इस बात को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, देखते हैं कौन फटाफट इन क्वेश्चनों के कमेंट सेक्शन में आंसर देता है। चेतक घोड़ा किसका था? सभी लोग एक बार कमेंट में बता दो। हाँ, तो मुझे पता है, आपको पता है कि ये किसका था, महाराणा प्रताप सिंह के पास चेतक घोड़ा था। और ये किसकी थी? ये ईरान की नस्ल थी। इस घोड़े के अंदर जो घोड़ा था वो ईरानी, ईरान नस्ल का घोड़ा था, इस बात को याद रखेंगे। महाराणा प्रताप सिंह के पास में चेतक घोड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो सभी को पता है ये कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कराया था। लेकिन कभी आपसे पूछ लेता है कि ये कब कराया था, तो आपको पता होगा ग्यारह सौ तिरानवे में कराया था। और इसकी जो ऊंचाई की बात की जाए ये कितना, कितनी ऊंची है, तो आपको पता है तिहत्तर मीटर ऊंची है, इस बात को याद रखिए कुतुब मीनार, ठीक है। ये कहां पर स्थित है? तो आपको पता होगा ये दिल्ली में स्थित है। किसमें स्थित है भाई? दिल्ली में स्थित है, ठीक है, इस प्रकार से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन था? तो आपको पता है बौद्ध धर्म की बात की जा रही है तो बुद्ध ही होंगे, तो गौतम बुद्ध था। और याद रखना बुद्ध, बुद्ध, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो पांच सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ था। कहां पे हुआ था ये पूछ लेता है, तो याद रखना लुम्बिनी में हुआ था गौतम बुद्ध का जन्म, नेपाल में पड़ता है ये लुम्बिनी।
और याद रखना इनका जो प्रथम उद्देश्य जो दिया था गौतम बुद्ध ने, प्रथम उद्देश्य कहाँ दिया था आपसे पूछ लेगा, उपदेश कहाँ दिया था, तो आप कहेंगे ये सारनाथ में दिया था। इस बात को भी आप याद रखेंगे, बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। यहां से बाहर और कुछ नहीं पूछेगा एग्जामर आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कश्मीर घाटी का मुख्य शहर क्या है, तो आपको सबको पता है ये तो श्रीनगर है, इसको कुछ ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये तो सभी जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भारत का वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है, तो मैं आपको यहां बता दूं वो राजनाथ सिंह है, राजनाथ सिंह है रक्षा मंत्री। इस बात को आपको याद रखेंगे। ये कब बने थे? 2019 में बने थे। और प्रथम यदि पूछ ले प्रथम रक्षा मंत्री कौन था, तो आप कहेंगे बालदेव सिंह थे, बालदेव सिंह थे। इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब किस प्रकार से याद रखेंगे, रक्षा पहले कौन करता था, प्रथम रक्षा की बात करें, प्रथम रक्षा मंत्री कौन, तो पहले रक्षा कौन करते थे, देवता करते थे, तो बालदेव। इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं, बालदेव सिंह हो जाएगा, कभी आप भूलेंगे नहीं। और याद करें अब अब वर्तमान में कौन करते हैं, पूछ ले हमें वर्तमान में कौन करते हैं रक्षा हमारी, तो आप कहोगे जो रक्षा करता है वो कौन करेंगे, इस समय तो नाथ ही करेंगे। अब कौन करेगा, पहले हमारे देवता करते थे, प्रथम कौन थे, देवता, देवता बालदेव सिंह आ जाएगा। इस समय कौन करेंगे, तो आप कहोगे नाथ करेंगे। नाथ किसे बोला जाता है, तो शिव शंकर को बोला जाता है, तो नाथ जी करेंगे तो शिवनाथ हो जाएगा, तो राजनाथ सिंह आप लगा दोगे, कोई इश्यू नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। मेघदूत की रचना किसकी है, ये मेघदूत है वो रचना किसकी है, तो सभी को पता है ये कालिदास की रचना थी, ठीक है। ये किस पर आधारित थी, तो आप कहोगे ये एक क्या थी, यक्ष की कथा थी, यक्ष की क्या थी, कथा थी। इस जो मेघदूत है उसके अंदर एक यक्ष की कथा बताई गई थी, इस बात को आप याद रखेंगे हमेशा, बहुत ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है। एग्जाम 2022 में ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। यहां कह रहा है पी गोपीचंद किस खेल से संबंधित थे, तो आप सभी कहेंगे ये बी पी गोपीचंद थे, ये बैडमिंटन से संबंधित थे, ये चैंपियन रह चुके हैं, याद रखना है सभी को इस बात को, ठीक है। ये आंध्र प्रदेश के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है गुरुदेव के नाम से कौन प्रसिद्ध था, तो सभी बताएंगे गुरुदेव के नाम से जो प्रसिद्ध थे वो रविंद्रनाथ टैगोर थे। रविंद्रनाथ टैगोर को रविंद्र नाथ ठाकुर के नाम से भी जाना जाता है, ठाकुर के नाम से भी जाना जाता है। और इनने क्या किया था, राष्ट्रीय गान लिखा था, आपको पता होगा राष्ट्रीय गान किसके द्वारा लिखा गया था, तो आप सभी कहेंगे ये रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था। और रविंद्रनाथ टैगोर ने दो देशों का राष्ट्रीय गान लिखा था, एक था भारत और दूसरा था बांग्लादेश। बांग्लादेश, इन दो देशों का <coughs> राष्ट्रीय गान लिखा था, जनगण मनगण अधिनायक जय हो, ये बोला, ठीक है, याद रखेंगे इस बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है इंडिया गेट कहाँ स्थित है। आप जानते हैं इंडिया गेट की बात की जा रही है, इंडिया गेट कहाँ स्थित है, तो सभी को पता है ये दिल्ली में स्थित है। ये जब दिल्ली में स्थित है तो एक दिल्ली किस जगह पे है आपको ये भी पता होगा। और साथ ही साथ एक क्वेश्चन पूछ लेता है कि प्रवेश द्वार कहाँ है, भारत का प्रवेश द्वार, तो आप याद रखेंगे मुंबई में प्रवेश द्वार है, दिल्ली में इंडिया गेट है, इस बात को आप याद रखेंगे। इंडिया गेट की ऊंचाई कितनी है आप याद भी रख लेना, बयालीस मीटर ऊंचा है इंडिया गेट, ठीक है। और, और जो प्रवेश द्वार की बात करें वो पिचासी फीट ऊंचा है, पिचासी फीट ऊंचा है, याद रखेंगे पिचासी फीट ऊंचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहां रसायन विज्ञान में आ जाते हैं, सोलहवें क्वेश्चन को देखते हैं। यहां बोला गया है हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक कौन सा होता है। आपको पता है जो हीमोग्लोबिन होता है वो दो चीजों से मिलकर बना होता है। नंबर एक होता है दोस्तों, एक होता है हिम और दूसरा होता है ग्लोबिन। हिम और ग्लोबिन, हिम के अंदर दो चीज होते हैं। नंबर एक क्या होता है याद रख लेना, लोहा होता है, लोहा, एक लोहा प्लस ग्लाइलिन, कौन सा होता है, एक मिनट रुकेंगे। दूसरा क्या होता है इसमें ग्लाइलिन होता है। तो लोहा और ग्लाइलिन हिम के अंदर होता है और ग्लोबिन के अंदर प्रोटीन होता है, याद रखेंगे। क्या होता है बेटा, प्रोटीन होता है, प्रोटीन होता है, प्रोटीन ग्लोबिन के अंदर होता है, इन दोनों को मिलकर हीमोग्लोबिन बनता है, ये तो आपको सबको पता होगा। अब हमसे पूछा गया मुख्य घटक क्या होता है, तो मुख्य घटक लोहा होता है, मतलब कि आयरन होता है इसका। अभी कभी-कभी ये पूछ लेता है कि ब्लड का, ब्लड का याद रखना मिर्ज़ हम रक्त कहते हैं, उसका मुख्य घटक क्या होता है, उसका मुख्य घटक क्या होता है, तो आप सभी कहेंगे वो प्रोटीन होता है। क्या होता है बेटा, प्रोटीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। यहां बोला गया है कि बीसीजी का टीका लगाया जाता है। आपको सबको पता है बीसीजी का टीका टीबी में लगाया जाता है, जिसे हम तपेदिक भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, तपेदिक रोग में भी, टीबी को तपेदिक भी बोलते हैं और साथ ही साथ क्षय और यक्ष्मा भी बोलते हैं। टीबी को क्षय रोग भी बोलते हैं, यक्ष्मा भी बोलते हैं। इस बात को याद रखना, यही हमारा बीसीजी का टीका लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है? NaCl होता है, जिसे सोडियम क्लोराइड बोलते हैं। और H2 जो होता है वो जल का फार्मूला होता है। H2SO4 ये क्वाइन सल्फ्यूरिक अम्ल, सन सल्फ्यूरिक अम्ल को होता है। और HCl जो क्या होता है हमारा हाइड्रोक्लोराइड होता है। और NaCl sodium chloride होता है। याद रखेंगे इस बात को, जो क्या होता है नमक का फार्मूला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सबसे गर्म ग्रह हमसे पूछा है, सबसे गर्म ग्रह शुक्र होता है, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। सबसे गर्म ग्रह शुक्र होता है। और सबसे करीब ग्रह की बात करें, सूर्य के सबसे करीब ग्रह कौन होता है? ये जो होता है सूर्य के करीब ग्रह वो होता है बुध ग्रह, ठीक है। हाँ, और वरुण की बात करें, सबसे ठंडा ग्रह होता है, इस बात को याद रखेंगे, सबसे ठंडा ग्रह वरुण होता है, ठीक है। और यदि सबसे गर्म ग्रह की बात करें, उसका डिग्री सेल्सियस कितना होता है, तो चार सौ अड़सठ डिग्री सेल्सियस होता है, इस बात को भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि श्वसन में कौन सी गैस लेते हैं हम लोग, तो आपको पता है ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोल रहा है विद्युत प्रतिरोध का मात्रक होता है, तो आप सभी को पता है विद्युत प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है निकल का रासायनिक संकेत क्या होता है, तो इसे Ni से प्रदर्शित करते हैं और नाइट्रोजन को N से प्रदर्शित किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोल रहा है तंबाकू में मनुष्य को हानि पहुंचाने वाला पदार्थ कौन सा होता है, तो आप सभी को पता है कि मनुष्य के अंदर जो तंबाकू के अंदर जो मनुष्य को हानि पहुंचाता है वो निकोटीन पाया जाता है। और ये निकोटीन जब हम अपने तंबाकू से या फिर बीड़ी गिरकर गुटखा से हम चूसते हैं तो हमारे ब्लड में जाकर क्या करता है, ये हमारे फेफड़ों में जाकर क्या करता है, ये तार टाइप का जमा देता है। और तार टाइप से जमने से क्या होता है कि हमारे जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो जो प्रवाहन है वो पूरी तरीके से नहीं होता और हम फिर उसके बाद में क्या ये हमारे बॉडी को हानि पहुंचाता है, इफेक्ट पहुंचाना स्टार्ट कर देता है निकोटीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, सोने का सूत्र, रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो आप जानते हैं AU को सोना कहा जाता है और Ag को चांदी कहा जाता है। Ag, Ag, G माने चांदी, याद रखना, इस प्रकार से आपको हमेशा याद रखना, कंफ्यूज नहीं होगे। G माने होता है जी, देखो ये है जी, जी माने, जी माने क्या होता है, जी, जी क्या, चांदी, दी जी, इस प्रकार से भी कह सकते हैं, ठीक है। चा होता है, लेकिन जी है तो चांदी, चांदी लगा सकते हैं, और यू आ जाए तो आप सोना लगाएंगे। ये क्या होता है, ये कॉपर होता है, कॉपर याद रखना, इसको कॉपर तांबा बोलते हैं इसको, copper AU। Carbon monoxide CO carbon monoxide का सूत्र होता है, चांदी सोना सबको मैंने बता दिया। हाँ, तो यहां आपसे बोला गया है आईईडी का पूरा नाम क्या होता है, जिसे हम काम चताऊ विस्फोटक युक्ति कहते हैं, ठीक है, इस बात को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहां संक्रमण संक्रमणीय रोग कौन सा है, सभी लोग बताएंगे। संक्रमणीय रोग कौन से होते हैं? संक्रमणीय रोग वो होते हैं जो वायरस से फैले, कवक से फैले, या फिर किससे फैले, जीवाणु से फैले, प्रोटोजोआ से फैले, संक्रमणीय रोग कहलाते हैं। जैसे कि एक बात की जाए, आपको पता है टीबी जो रोग है वो किससे फैलता है? टीबी किससे होता है? जीवाणु द्वारा होता है, बैक्टीरिया के द्वारा होता है। तो ये क्या होगा, ये हमारा क्या होगा, संक्रमणीय रोग होगा। हेपेटाइटिस ये भी होगा, और इबोला, ये ये सभी जो आप देख रहे हैं ये क्या है, ये सब किससे होते हैं? तो आपको सभी को पता है ये जो रोग होते हैं वो किससे होते हैं, तो ये सब संक्रमणीय रोग होते हैं। ऑप्शन नंबर सबका किसकी ओर जाएंगे बेटा?
ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोला है उड़ने वाला स्तनधारी कौन सा होता है? तो सभी लोगों का आंसर आना चाहिए, उड़ने वाला जो स्तनधारी होता है वो चमगादड़ होता है। ऑप्शन नंबर जो की बात की जाए, ऑप्शन नंबर हम डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। देखिए पानी की पानी की जहाज की गति को मापने की इकाई क्या कहलाती है? वो नोट कहलाती है। इस बात को याद रखेंगे। और कभी-कभी एग्जाम में इस प्रकार से क्वेश्चन आता है कि जहाज की गति किसके द्वारा नापी जाती है, तो आप सभी को पता है नॉटिकल माइकल्स के द्वारा नापी जाती है, जिसे हम समुद्री मील माप यंत्र भी बोलते हैं। इस बात को भी यहाँ पे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है कि कौन सौर, यहाँ कह रहा है कि सौर जल गीजर, जो गीजर होता है वो किस दिन पानी गर्म नहीं कर पाता या नहीं करता है, तो आपको पता होना चाहिए कोहरा ज्यादा होगा तो पानी गर्म होगा तो करेगा, वो कह रहा है, लेकिन ये गलत होगा। यहाँ बी और सी इज राइट होगा कि घने बादल का ज्यादा समय तक रहने सर तो पानी गर्म नहीं करेगा वो, और साथ ही साथ कई दिनों तक वर्षा हो रही है तो वो पानी गर्म नहीं करेगा। तो option number B C is right है। लास्ट क्वेश्चन है यूरेनियम में, यह बोला गया है यूरेनियम में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होती है, तो आपको यूरेनियम की जो संख्या पूछी गई है वो यू बानवे दो सौ पैंतीस के बारे में पूछी गई है। तो 235 के यूरेनियम की जो संख्या होती है वो होती है दो सौ एक सौ तैंतालीस। यदि यूरेनियम की बात करें और 238 ऊपर दे रखा हो तो इसकी यूरेनियम की संख्या कभी भी पूछे तो होती है 146। इस बात को आप याद रखेंगे, कभी छोड़ेंगे नहीं, कभी भूलेंगे नहीं। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम पार्ट टू में इसके, इसके नेक्स्ट वीडियो में हम मैथ के क्वेश्चनों को देखेंगे जो मोस्ट इंपोर्टेंट होंगे। आप चुटकियों में क्वेश्चनों को करके आएंगे Army Gd वालों, ठीक है। तो आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।